नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे डेली करंट अफेयर में 8 मार्च 2021 के न्यूज़पेपर से, जो कि आपके आगामी परीक्षा CHSL combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, Delhi police, CPO SI and other state services exam, इन सभी के लिए यह लाभदायक सिद्ध होगी। और दोस्तों जैसा कि आज 8 मार्च है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस यानी इंटरनेशनल वुमेन डे है, तो आज का यह पूरा करंट अफेयर महिलाओं को समर्पित होगा, यानी डेडिकेटेड टू वुमेन्स। तो एक एक करके हम लोग चर्चा करते हैं राष्ट्रीय मामलों में, जैसे कि राष्ट्रीय महिलाएं हमारे राष्ट्रीय मामलों में जो कि राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जगत पर उन्होंने ख्याति प्राप्त की है, तो उसमें पहली हैं डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन। डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन का खासकर कोरोना काल में बहुत महत्वपूर्ण योगदान था। तपेदिक यानी टीबी, जिसे ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं, यह बैक्टीरियल बीमारी है, तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस और एचआईवी यानी ह्यूमन इम्यूनो वायरस पर शोध में 30 वर्ष का इनको अनुभव। डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन चिकित्सीय अध्ययनों के आधार पर इलाज के बेहतर मॉडल विकसित करती हैं और कोविड नाइन्टीन ने विश्व को जब अपनी गिरफ्त में लिया तो उन्होंने इससे जुड़े तथ्यों और नई जानकारियों का पुख्ता ढंग से रखना शुरू किया और वायरस की जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए विश्व के वैज्ञानिकों के साथ काम करने के लिए प्लेटफॉर्म तैयार किया, डाटा साझा शुरू करना, करने को शुरू किया। इसका उपयोग वायरस के बदलते स्ट्रेन को पहचानने व टीका बनाने में भी हुआ। तो दोस्तों यह जो है डब्ल्यू एच ओ में मुख्य वैज्ञानिक पद पर हैं यह वर्तमान में, तो ये हैं डॉक्टर स्वामीनाथन। दूसरी जो महत्वपूर्ण महिला हैं डॉक्टर प्रिया अब्राहम, यह जो है national institute of virology Pune की निदेशक हैं। इन्होंने कोरोना से जंग में भारतीय महिला शक्ति में अग्रणी रही। उन्होंने जानलेवा वायरस पर गहन अध्ययन किया और साबित कर दिया कि हालात कितने भी मुश्किल क्यों ना हो, सकारात्मक साइंटिफिक रिसर्च से हर बाधा को दूर किया जा सकता है। ऐसे में उन्होंने कोरोना वायरस का बेहतर तरीके से समझने और उसका इलाज खोजने की कोशिश को फाइनल स्टेज तक पहुंचा दिया है। तो नए स्ट्रेन को लेकर भी वह तैयारी में है। डॉक्टर प्रिया अब्राहम बताती हैं कि महामारी से निपटने के लिए लगातार कार्य जारी है। 3 और कंपनियां चाहती हैं कि हम उनके टीके के फॉर्मुलेशन की जांच करें। तो इस तरह से एनआईवी की टीम एंटीवायरल टेस्टिंग पर भी काम करती है, जिसमें पता चलता है कि ये कंपाउंड वायरस को मारने में सक्षम है या नहीं। तो कोरोना के नए स्ट्रेन को लेकर भी इनकी टीम सतर्क है। तो ये डॉक्टर, यह ध्यान रखेंगे, इनका नाम प्रिया अब्राहम है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, organic farming is done by 105 year old Pappammal. तो यह जो है यह भी काफ़ी चर्चित हैं और सबसे कह सकते हैं कि उम्र दराज हैं यह पद्मश्री पाने वाली पप्पम्माल 105 साल की उम्र में खेती में इनको इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। केवल ढाई एकड़ खेत में 105 साल की उम्र की यह खेती का ज्ञान, ऐसे में इनको खुद को इंसाइक्लोपीडिया के रूप में जाना जाता है। यही कारण है कि तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय के तेरह वाइस चांसलर भी उनसे सीखने को खुद को रो नहीं रोक सके। और ये बुजुर्ग हैं, 1916 में जन्मी पप्पमाल महिलाओं को संगठित करने की क्षमता और कृषि के लिए समर्पण को देखकर भारत सरकार ने इस वर्ष इन्हें पद्मश्री अवार्ड के लिए चुना और इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। तो याद रखेंगे, यह भी चर्चित हैं, तमिलनाडु में हैं। और यह जो खेती करती हैं, जैविक खेती, कहाँ पे करती हैं? भवानी नदी के किनारे। तो भवानी नदी क्या है? कावेरी की सहायक नदी है। कावेरी नदी यहीं कर्नाटक के कुर्ग जिले यानी ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से निकलती है और तमिलनाडु के समीप बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो इसकी सहायक नदियां हैं कावेरी की भवानी, काबनी, लक्ष्मण तीर्थ, शिमशा, अमरावती, हेमावती, अर्कावती, ये सब सहायक नदियां हैं। तो उसमें से एक भवानी नदी के किनारे यह ऑर्गेनिक खेती करती हैं। तो इस तरह से यह कह सकते हैं कि सबसे उम्रदराज हैं यह पाने वाली। और दोस्तों, तमिलनाडु के कोयम्बटूर में थेकमपट्टी गांव की पप्पम्मल को खेती किसानी में महिला शक्ति का आदर्श माना जाता है। वो अपने खेत में बिना हानिकारक रसायनों के दाल, चना, केला और बाजरा उगाती हैं। और इनको जो है तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय के विशेषज्ञ के तौर पर यह सुझाव देती हैं। तो कई शहरों में जाकर किसानों से मिलती भी हैं यह। तो यह काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये पॉइंट ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, know about Narendra Modi government scheme for women to be financially independent, यानी महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से मोदी सरकार ने महिलाओं के लिए कई योजनाओं की घोषणा की है। उनमें से पहली योजना है वर्किंग वुमेन हॉस्टल स्कीम। इसका मकसद है कि महिलाओं को सुरक्षित और सस्ता आशियाना उपलब्ध कराना, जिससे वह बिना किसी डर के रह सके और आगे बढ़ सके। तो इस हॉस्टल में जैसे तलाकशुदा, विधवा या अकेली रहने को मजबूर लड़कियां सुरक्षित रह सकती हैं। आवेदक की उम्र 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। योजना के तहत कामकाजी महिलाओं के बच्चों, लड़कियों को 18 वर्ष की आयु तक और लड़कों को 5 वर्ष की आयु तक को अपने मां के साथ समायोजित किया जा सकता है। नेक्स्ट है दूसरी जो महत्वपूर्ण फ्री सिलाई मशीन योजना। इससे भी महिलाओं को आत्मनिर्भर बनने के लिए तो फ्री सिलाई मशीन योजना का शुभारंभ देश के प्रधानमंत्री के द्वारा देश की महिलाओं को रोजगार प्रदान करने के लिए किया गया है। इसमें जो है इसके अंतर्गत सिर्फ 20 से 40 वर्ष की आयु की महिलाएं ही आवेदन कर सकती हैं। तीसरी जो है प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान, तो यह भी भारत सरकार की पहल है। इसके तहत प्रत्येक माह की निश्चित 9 तारीख को सभी गर्भवती महिलाओं को व्यापक और गुणवत्तायुक्त प्रसव पूर्व देखभाल प्रदान करना सुनिश्चित किया गया। इस अभियान के तहत गर्भवती महिलाओं को सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों पर उनकी गर्भावस्था के दूसरी और तीसरी तिमाही की तिमाही की अवधि के दौरान प्रसव पूर्व देखभाल सेवाओं के लिए न्यूनतम पैकेज प्रदान किया जाता है। तो ये भी महत्वपूर्ण योजना है। नेक्स्ट है वन स्टॉप सेंटर स्कीम, यानी भारत सरकार ने 1 अप्रैल 2015 को पूर्णतः वित्त पोषित वन स्टॉप सेंटर योजना लागू की थी। हिंसा प्रभावित महिलाओं को समर्थन करने के लिए इसकी शुरुआत की गई। इस योजना को मूल रूप से सखी नाम से जाना जाता है। तो महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा बनाई गई इस स्कीम के जरिए पूरे देश में सिलसिलेवार तरीके से निजी और सार्वजनिक दोनों स्थानों पर हिंसा से प्रभावित महिलाओं को एक ही जगह पर सबको लाकर समर्थन और सहायता देने के लिए कई वन स्टॉप सेंटर बनाए गए हैं। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय मामलों में हम बात करेंगे कमला प्रसाद बिसेसर की। इनके पूर्वज बिहार के थे, बक्सर जिले के। बक्सर की लड़ाई तो सुना होगा, भारतीय इतिहास में उसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है, तो उसमें चर्चा की जाती है। तो कमला प्रसाद बिसेसर त्रिनिदाद और टोबैगो की प्रधानमंत्री रही हैं। वे भारतीय मूल की हैं। वे त्रिनिदाद टोबैगो की सातवीं किंतु प्रथम महिला प्रधानमंत्री हैं और वह 2010 से 15 तक उनका कार्यकाल था और यूनाइटेड नेशनल कांग्रेस की भी नेत्री हैं। वे त्रिनिदाद एंड टोबैगो की प्रथम अटॉर्नी जनरल, कार्यवाहक प्रधानमंत्री और विपक्ष के नेता की भी भूमिका निभा चुकी हैं। तो यह सर्वोच्च पद पर रहने वाली हैं कमला प्रसाद बिसेसर। इनका मूल स्थान भारत के बिहार राज्य के बक्सर जिले से यह ताल्लुक रखती हैं। अगला है दोस्तों various national international personality news में हम बात करेंगे डॉक्टर मनाली देसाई। यह जो है इनका चित्र दिख रहा है। पिछले 800 सालों के इतिहास में समाजशास्त्र विभाग के अध्यक्ष पद संभालने वाली भारतीय मूल की पहली महिला बन गई हैं। और ब्रिटेन में स्थित किस विश्वविद्यालय में? कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में, ये ध्यान रखिएगा इनका नाम। फिर इसी तरह से भारत में जन्मी, इनका देखिए मुस्कुराते हुए फोटो दिख रहा है, भारत में जन्मी प्रियंका राधाकृष्णन न्यूजीलैंड में मंत्री बनी हैं और वह इस पद पर काबिज होने वाली पहली भारतीय मूल की नागरिक हैं। कहाँ? न्यूजीलैंड में। और न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? वेलिंगटन है। और दोस्तों तीसरी जो शख्सियत है इनको तो जानते ही होंगे, प्रथम अश्वेत महिला उपराष्ट्रपति बनी है अमेरिका में जोसेफ बाइडेन के साथ, यानी जोसेफ बाइडेन छियालीसवें राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस बनी हैं। तो पहले अश्वेत और पहली एशियाई अमेरिकी उपराष्ट्रपति हैं। तो इस तरह से इंडियन जमैकन, इनके फादर जमैका के थे। जमैका कहाँ है? कैरेबियन कंट्री है वो। तो जमैका की राजधानी क्या है? किंगस्टन है, याद रखना दोस्तों। तो वहां और भारतीय मूल की मां है। तो इस तरह से जो है यह व्यक्तित्व तो कहीं ना कहीं भारत से जुड़े हुए हैं। अब बात करते हैं पुस्तकें और पुरस्कारों में अवनी दोषी, कला नारायण स्वामी एंड गीतांजलि राव। तो यहाँ पर ये पहला चित्र जो दिख रहा है अवनी दोषी का है। तो अमेरिका में जन्मी, वर्तमान में दुबई में रह रही भारतीय मूल की लेखिका अवनी दोषी की किताब है बंत शुगर को बुकर पुरस्कार के लिए अंतिम छह लेखकों की में यह जगह बनाई। हालांकि यह जीत नहीं पाई मैन बुकर अवार्ड, ध्यान रखेंगे। तो यह जो है बुकर पुरस्कार हर वर्ष दिया जाता है, 1969 से दिया जा रहा है।
और अभी तक अपने भारत से पाने वाले बुकर पुरस्कारों में पहली महिला थी अरुंधति रॉय। उनकी चर्चा अभी आगे हम करेंगे। तो गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स के लिए दिया गया था अरुंधति राय के, और इसी तरह से किरण देसाई को 2006 में दिया गया था इनहेरिटेंस ऑफ लॉस के लिए। 2008 में अरविंद अडिगा को दिया गया था, याद रखिएगा, द वाइट टाइगर के लिए। इसी तरह से जो है 1971 में जो है इन अ फ्री स्टेट के लिए वी एस नायपॉल, विद्याधर सूरजमल नायपॉल को दिया गया था। और 1981 में सलमान रुश्दी को दिया गया था मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए बुकर अवार्ड। यह सारी लिस्ट हमने बता दी दोस्तों। अब जो है दूसरी जो महत्वपूर्ण है, सिंगापुर स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक भारतीय मूल की कला नारायण स्वामी एक नर्स हैं, तो सिंगापुर में प्रतिष्ठित राष्ट्रपति पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया। उन्हें पाँच दशमलव चालीस लाख रुपए दिए गए। तो कोविड महामारी के दौरान काम के लिए कला को यह सम्मान मिला है। कला ने कहा कि वो अगली पीढ़ी की नर्सों को आगे बढ़ाने के लिए उत्सुक हैं। ये उनका चित्र है। और दोस्तों तीसरा, इनके बारे में मैं चर्चा पहले भी कर चुका हूं। प्रतिष्ठित टाइम मैगजीन में 15 वर्षीय भारतीय मूल की अमेरिकी साइंटिस्ट गीतांजलि राव को किड्स ऑफ द ईयर के खिताब से नवाजा गया है। तो गीतांजलि राव को यह खिताब दूषित पानी और साइबर बुलिंग जैसी अहम मुद्दों पर काम करने के लिए दिया गया था। अब बढ़ते हैं दोस्तों, प्रिया दर्शनी, यह भी देख रहे हैं चित्र इनका दिख रहा है। तो यह मुंबई में जन्मी गायिका प्रिया दर्शनी के एल्बम पेरी फेरी को अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिली। उन्हें आगामी वार्षिक ग्रैमी अवार्ड के लिए न्यूज एल्बम श्रेणी में नामांकित किया गया है दोस्तों। और वह एक संगीतकार, गायिका, वॉइस ओवर कलाकार, ब्रुकलिन न्यूयॉर्क की गीतकार हैं। और दर्शनी ने 9 साल की उम्र में ही अपनी संगीत यात्रा शुरू की, जब उन्होंने बॉम्बे लक्ष्मी राजगोपालन के साथ संगीत की पढ़ाई शुरू की। और दूसरी महिला हैं मारिया थट्टिल। यह जो है 27 वर्षीय भारतीय ऑस्ट्रेलियाई ब्यूटी एक्सपर्ट और फैशन ब्लॉगर मारिया थट्टिल ने हाल ही में मिस यूनिवर्स ऑस्ट्रेलिया 2020 का ताज जीता है। मारिया के माता-पिता 1990 के दशक में भारत से ऑस्ट्रेलिया आकर बस गए थे और वह मेलबोर्न में ही पैदा हुई और बढ़ी हुई थी। तो इस तरह से यह महत्वपूर्ण है दोस्तों। और इससे पहले 2019 में भी भारतीय ही रही हैं, ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों खेल समाचारों में Vinesh Phogat again won gold medal. दोस्तों भारतीय महिला पहलवान विनेश फोगाट ने माटियो पेलिकन रैंकिंग कुश्ती सीरीज में जीत दर्ज कर लगातार दूसरे सप्ताह स्वर्ण पदक जीता है। यह इनका पिक्चर है, आप देख सकते हैं। तो विश्व चैंपियनशिप की कांस्य पदक विजेता 26 वर्षीय विनेश टोक्यो ओलंपिक खेलों के लिए क्वालिफाई करने वाली एकमात्र महिला पहलवान है। उन्होंने तिरपन किलोग्राम, ये भी याद रखना, कई बार पूछ लेता है कितने किलोग्राम में, तो 53 केजी के फाइनल में कनाडा की डायना मैरी हेलन बेकर को 4-0 से हराया। विनेश ने पहले पीरियड में अपने सभी अंक बनाए और दूसरे पीरियड में अपनी बढ़त बरकरार रखते हुए स्वर्ण पदक जीता। दोस्तों और इसी के साथ ही विनेश फोगाट पिछले सप्ताह कीव। कीव कहाँ है? यूक्रेन की राजधानी है दोस्तों, वहां भी स्वर्ण पदक जीता था। इससे उन्हें अविश्वास हो गया कि ओलंपिक के लिए उनकी तैयारियां सही चल रही हैं। इस भारतीय पहलवान ने प्रतियोगिता में विश्व की नंबर तीन पहलवान के रूप में प्रवेश किया और चौदह अंक हासिल करके फिर से नंबर एक पे बन गई हैं। तो कनाडा की पहलवान टूर्नामेंट से पहले चालीसवें नंबर पर थी, लेकिन अब वह विनेश के बाद दूसरे नंबर पर हैं। तो विश्व में नंबर वन पे कौन हो गई हैं? विनेश फोगाट हो गई हैं, याद रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं Srinu Bugatha and Sudha Singh won the New Delhi marathon. एक आज पुरुष का नाम आ गया है, नहीं तो मैं सारी महिलाओं का ही आज चर्चा कर रहा हूं। तो श्रीनू बुगाथा ने अपने निजी सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के साथ आयोजित एजिस फेडरल लाइफ इंश्योरेंस नई दिल्ली मैराथन के छठे सत्र के पुरुष वर्ग का खिताब अपने नाम किया, लेकिन वह टोक्यो ओलंपिक के क्वालिफाइंग मानक समय को हासिल करने में नाकाम रहे। चूंकि टोक्यो के लिए जरूरी है, जैसे उन्होंने बुगाथा ने दो घंटे चौदह मिनट उनसठ सेकंड का समय लिया, जबकि ओलंपिक क्वालिफिकेशन के लिए जो मानक है, जो स्टैंडर्ड है, वो क्या है? दो घंटे ग्यारह मिनट तीस सेकंड। तो सोचिए थोड़े ही अंतर से रह गए बेचारे। और महिला वर्ग में एशियाई खेलों की स्वर्ण पदक विजेता सुधा सिंह शीर्ष स्थान पर रही और वो भी वो भी जो है इसमें नाकाम रही, क्योंकि वह दो घंटे तिरालीस मिनट इकतालीस सेकंड के साथ मैराथन की पूरी की, जबकि महिलाओं के लिए ओलंपिक क्वालिफिकेशन का जो मानक है वह दो घंटे तीस मिनट है और ये दो घंटे तिरालीस मिनट, ये भी तेरह मिनट ज़्यादा ले ली, नहीं तो ओलंपिक में क्वालिफाई कर जाती। अब बढ़ते हैं दोस्तों महत्वपूर्ण दिवस में, जिसकी वजह से आज पूरा खबर ही महिलाओं पर ही हम लोगों ने डेडिकेट किया है। तो इंटरनेशनल वुमेन डे 8 मार्च को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? यह महिला का चित्र दिख रहा है, तो यह है क्लारा जेटकिन। 1910 में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की इन्होंने शुरुआत कर दी थी। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का आयोजन एक तरह से देखा जाए तो एक लेबर मूवमेंट था, जिसे संयुक्त राष्ट्र ने सालाना आयोजन के तौर पर स्वीकृति दी। और इस आयोजन की शुरुआत का जो कह सकते हैं बीज बीजारोपण हो गया था 1908 में, जब न्यूयॉर्क शहर में 15,000 महिलाओं ने काम के घंटे कम करने, यहाँ बेहतर वेतन, वोट की मांग देने की मांग के साथ विरोध प्रदर्शन निकाला था। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पहली बार 1911 में ऑस्ट्रिया, डेनमार्क, जर्मनी और स्विट्जरलैंड में मनाया गया था और इसकी शताब्दी का आयोजन 2011 मनाया गया था। इस लिहाज से 2021 में दुनिया 110वां अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मना रही है। और दोस्तों आधिकारिक तौर पर इसे मनाने की शुरुआत 1975 में तब हुई जब संयुक्त राष्ट्र ने इस आयोजन को मनाना शुरू किया। और इस साल का जो थीम है चूज टू चैलेंज, यह ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट बिंदु है। अब बढ़ते हैं दोस्तों let us talk about some important fact में। इसमें भी आज हम बात करेंगे list of first women in India. तो भारत की प्रथम महिला शासक 1236 में रजिया सुल्तान बनी थी। सल्तनत पीरियड में सबसे पहला क्या था? गुलाम वंश यानी स्लेव डायनेस्टी, तो जिसमें कुतुबुद्दीन ऐबक पहला शासक था 1206 से 1210 तक। फिर उसके बाद उसका दामाद जो कि बदायूं का गवर्नर था इल्तुतमिश आया। याद रखेंगे दोस्तों, इल्तुतमिश की तुर्के चहलगानी प्रथा, यह सब बहुत ही फेमस था, उसने इक्ता प्रथा चलाया था। तो इस तरह से फिर उसके बाद भारत की प्रथम महिला शासक रजिया सुल्तान बनी थी 1236 में। बहुत ही महान शासिका रही हैं रजिया सुल्तान। और दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष 1917 में एनी बेसेंट बनी थी। याद रखना, अगर पूछा जाए कि 1885 से 1947 के बीच तो तीन महिलाएं कांग्रेस अध्यक्ष रही हैं, एनी बेसेंट, सरोजनी नायडू और नलिनी सेन गुप्ता। तो ये पहली भारतीय, कह सकते हैं पहली भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष तो सरोजनी नायडू थी 1925, 1917 25 यानी 8 जोड़ दिए, फिर 8 जोड़ दिए तो 1933 हो गया। इस तरह से 8-8 साल का अंतर है, इसे याद रखिएगा। साहित्य अकादमी पाने वाले प्रथम महिला अमृता प्रीतम थी 1956 में। मिस वर्ल्ड का खिताब जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला मिस रीता फारिया। उसके बाद ऐश्वर्या राय 1994 में, उन्नीस सौ चौरानवे में जीती थी। फिर उसके बाद बहुत सारी डायना हेडन, युक्ता मुखी, प्रियंका चोपड़ा, इन सब लोगों ने मिस वर्ल्ड का खिताब जीता। और सुष्मिता सेन, ऐश्वर्या राय एक ही वर्ष में, सुष्मिता सेन ब्रह्मांड सुंदरी थी, मिस यूनिवर्स थी दोस्तों, याद रखना। और लारा दत्ता भी मिस यूनिवर्स रही हैं। तो इस तरह से इनकी पूरी लिस्ट बना लीजिए। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता प्रथम महिला कमलजीत संधू थी, 1970 के एशियाई खेलों में थाईलैंड में हुआ था। और दोस्तों भारत रत्न से सम्मानित होने वाली प्रथम महिला इंदिरा गांधी, याद रखना प्रथम महिला प्रधानमंत्री ही थी और अपने ही वह जो है भारत रत्न भी ले ली थी पद पे रहते हुए। और ज्ञानपीठ पुरस्कार 1965 से स्टार्ट हुआ था। पहला जो है मलयालम कवि जी शंकर कुरूप को मिला था। तो पहली महिला आशा पूर्णा देवी को 1976 में मिला था। नोबेल पुरस्कार विजेता प्रथम महिला मदर टेरेसा को 1979 में और 1980 में ही इनको भारत रत्न मिला था। मिस यूनिवर्स बनने वाली पहली भारतीय महिला सुस्मिता सेन उन्नीस सौ चौरानवे में। बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला भारतीय Arundhati Roy the God of Small Things के लिए उन्नीस सौ सत्तानवे में दिया गया था। ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कर्णम मलेश्वरी वर्ष 2000 के ओलंपिक गेम में जीती थी। और भारत की पहली महिला गवर्नर सरोजनी नायडू थी दोस्तों, इन्हें भारत कोकिला भी कहा जाता था। और भारत की पहली महिला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष भी रही हैं, भारतीय, हाँ याद रखना। और लास्ट में बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र में पहली भारतीय महिला राजदूत विजय लक्ष्मी पंडित और प्रथम महिला मुख्यमंत्री राज्य में उत्तर प्रदेश की सुचेता कृपलानी थी, आचार्य जे बी कृपलानी की वाइफ थी। तो इस तरह से हमने महत्वपूर्ण आज महिला दिवस के दिन चर्चा की। अब बात करते हैं आप लोगों के सेक्शन की, जो कि बहुत ही सुंदर उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में मधु आशुतोष, पूजा कुमारी, दीपेश शर्मा, नीरज यादव, बहात यूनिश, नीरज जोशी, मुस्कान हरुण शेख, अजय सिंह, पीयूष अवस्थी। पीयूष अवस्थी जी क्यों परेशान हैं? आपका कल मैंने मैसेज देखा था, खूब मेहनत करिए और लगे रहिए, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। देखिए सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है और एकदम नहीं परेशान हुई है, चूंकि देखिए ये कोरोना काल है, इसमें जो है बहुत सारी समस्याएं, बहुत सारा डिप्रेशन लोगों को हुआ, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो रही है, तो ऐसे में आपको इससे बाहर आना है, यानी इस समस्या में अवसर ढूंढना है और निश्चित रूप से आप सफल होंगे। और आप जो तैयारी कर रहे हैं, जिस चीज़ के लिए आपने बीड़ा उठाया है, निश्चित रूप से आप पास होंगे। बस लगातार अध्ययन करते रहिए, लगातार प्रैक्टिस करते रहिए। ये सब लोगों के लिए है, सिर्फ पीयूष जी ही नहीं, हम सारे बच्चों से यही आशा करते हैं कि वो लोग अपनी स्टडी को रेगुलरिटी, कभी रेगुलरिटी भंग नहीं करिए। ये नहीं कि आज हमें यहाँ जाना है, आज हमें वहाँ जाना है, सर आज का मैंने आंसर नहीं दे पाया, एक्चुअली मैं किसी काम से नहीं। यह जो है फर्स्ट प्रेफरेंस, यानी आपके जो एम है अभी वर्तमान में अगर बात की जाए तो आपका पहला कार्य क्या है? सफलता अर्जित करना। तो सफलता अर्जित करने के लिए क्या होगा कि आप इसके साथ ईमानदारी बरतें और प्रतिदिन प्रतिदिन आप, मैं ये नहीं कहता हूं कि 10 घंटे पढ़िए, लेकिन कम से कम एक आदत बना लीजिए, बिना किसी व्हाट्सएप फेसबुक के, बिना किसी चैटिंग के 5 घंटे अगर आप रेगुलर दे देते हैं, चाहे वह ईद हो, चाहे वह होली हो, चाहे वह दीपावली हो, चाहे वह क्रिसमस हो, किसी भी त्यौहार, इन सब को मतलब कह सकते हैं कि इन सब के दिन भी आपको पढ़ना है। और इस तरह से जब तक सफलता प्राप्त नहीं हो जाती है, आपको निरंतर इस कार्य में लगे रहना है और घबराना नहीं है। एकदम पूरी तरह से पूरा फोकस है हम लोग, और जितनी कोशिश करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को इसके क्वेश्चंस खूब सारा इसको जो है एक बनाइए, हर हफ्ते का पूरा, एक हफ्ते का पूरा आप लोग ब्यौरा देखिए कि आपका आउटपुट क्या रहा एक हफ्ते का। मतलब सोचिए 10 क्वेश्चन पर डे हम लोग बात कर रहे हैं, 70 क्वेश्चन होता है एक हफ्ते का, तो 70 क्वेश्चन का मतलब है मल्टीप्लाई कर दो, 4 हफ्ते का कितना हो गया, और एक महीना, 2 महीना, तो 6 महीने में कितने क्वेश्चन बैंक हो गए। इसको आप तैयार करिए और घबराना नहीं है, लगातार प्रयास करते रहना है, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। यानी कर अपने को इतना बुलंद कि खुदा भी तुझसे पूछे तेरी रजा क्या है। इतने सारे पदों पे आप लोग सफल होंगे, मुझे पूर्ण विश्वास है। फिर आप पूछोगे कि शुक्ला सर कौन सा पोस्ट ज्वाइन करें, जब यह बच्चा पूछता है तो दिल खुश हो जाता है। तो आइए आगे और नाम ले रहा हूं, प्रियंका गौतम और आर के सिंह ने, आदित्य द्विवेदी, संस्कृति कुमारी, सिद्धांत बादल, रॉक माइकल, श्रवण खालिंग, सौरभ चौधरी, कृष्णा चिंथा, संदीप यादव, सीमा गोगिया, संजय नेगी, वर्षा बाबा, पी खरे, तोहफा शबा तशकीन, एस आर जे, अजीज डार कश्मीर से। इतने लोगों ने आज कमेंट और उत्तर दोनों दिया है। आशा करता हूं कि आज और ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। तो आज पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, in which international organisation doctor Soumya Swaminathan is the chief scientist? किस जो है अंतर्राष्ट्रीय संगठन में मुख्य वैज्ञानिक पद पर है सौम्या स्वामीनाथन? विश्व स्वास्थ्य संगठन, यूनिसेफ, नासा या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है national institute of virology Pune की निदेशक कौन है? Doctor Soumya Swaminathan, doctor Priya Abraham, doctor Swati Mohan, doctor Swati Garg. Next है भारतीय मूल की कमला प्रसाद बिसेसर किस देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी? Suriname, Fiji, Trinidad and Tobago या हैती? नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ष 2021 का पद्मश्री पाने वाली सबसे बुजुर्ग महिला पप्पम्माल किस राज्य से हैं? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटका, तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है doctor Manali Desai has become the first women of Indian origin to hold the post of chairman of the sociology department of which university? Oxford University, Cambridge University, Harvard या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the origin of Kamala Harris the first women vice president of America? America की पहली महिला उपराष्ट्रपति कमला हैरिस किस मूल की हैं? भारतीय जमैका यानी इंडियन जमैकन मूल, इंडियन ब्रिटिश मूल, चाइना जमैका या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है विनेश फोगाट का संबंध किस खेल से है? मुक्केबाजी, कुश्ती और बैडमिंटन या कबड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 5 मार्च, 6 मार्च, 7 मार्च या 8 मार्च। और दोस्तों नौवां प्रश्न है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट, सरोजिनी नायडू, सुचेता कृपलानी, विजय लक्ष्मी पंडित। और अंतिम प्रश्न है मिस वर्ल्ड बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन है या थी? यहाँ पर थी हो गया है, इसको है कर लीजिए, हाँ इज, हाँ तो अब जैसे रीता फारिया, ऐश्वर्या राय, प्रियंका चोपड़ा या युक्ता मुखी। तो इन दसों प्रश्न के उत्तर आशा करता हूं कि आप सभी लोग देंगे और ज्यादा से ज्यादा लोग देंगे। और आशा करता हूं कि आज का वीडियो भी आप लोगों को अच्छा लगेगा और प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।